हेलो दोस्तों, मैं अमरीश कुमार, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज Hindi के पाठ नौ आविन्यो, जिसके लेखक हैं अशोक वाजपेयी। आज मैं आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस और लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न उत्तर कराऊंगा। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, किसी शायर ने कहा है, जिसके नसीब में हो जबाने की ठोकरें, जिसके नसीब में हो जबाने की ठोकरें, उस बस बदनसीब से न सहारे की बात कर। चलिए दोस्तों, मैं आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पहले करा दूं। पहला क्वेश्चन है, ललित रचना आविन्यो के रचनाकार कौन है? इसका आंसर है अशोक वाजपेयी। अगला क्वेश्चन है, अशोक वाजपेयी का जन्म कब हुआ था? तो इसका आंसर है अशोक वाजपेयी का जन्म 16 जनवरी 1941 ईस्वी में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय Hindi विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति कौन थे? तो इसके आंसर हैं अशोक वाजपेयी। अगला क्वेश्चन है, अशोक वाजपेयी की ललित रचना है क्या है? आविन्यो। अगला है, आविन्यो किस नदी के पर स्थित है? तो इसका आंसर हुआ रोन नदी। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप इसे नोटबुक में नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, आविन्यो में रहकर लगभग 30 संयुक्त कविताएं लिखने वाले अतियथार्थवादी कवि हैं रेनसा। अगला क्वेश्चन है, लेखक अशोक वाजपेयी आविन्यो के कुल कितने दिन रहे? तो आविन्यो में लेखक कुल लग दिन 29 दिन रहे। अगला क्वेश्चन है, आविन्यो एक प्रमुख कला केंद्र रहा किसका? तो फ्रांस का। अगला क्वेश्चन है, लेखक आविन्यो क्या साथ लेकर गए थे? तो लेखक आविन्यो में Hindi टाइपराइटर्स, 3-4 पुस्तकें, कुछ संगीत के टेप्स लेकर गए हुए थे। अगला क्वेश्चन है, आविन्यो दक्षिण फ्रांस में रोन नदी के किनारे बसा कैसा शहर है? तो वह पुराना शहर है। अगला क्वेश्चन है, ला सतुज क्या है? तो ईसाई मठ है ला सतुज। लेखक का जन्म कहाँ हुआ था? तो लेखक का जन्म दुर्ग छत्तीसगढ़ में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, लेखक के माता पिता का नाम क्या था? तो लेखक का माता पिता का नाम निर्मला देवी उसकी माता का नाम था और परमानंद वाजपेयी उनके पिता का नाम था। अगला क्वेश्चन है, आविन्यो में कब और कैसा समारोह हुआ करता है? तो इसका आंसर है, गर्मी के दिनों में यूरोप का रंग समारोह हुआ करता है।
अगला क्वेश्चन है, नदी के तट पर लेखक को किसकी याद आती है? इसका आंसर है कवि विनोद कुमार शुक्ल की याद आती है। तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोगों को कुछ लघु उत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्न करा दूं। चलिए पहला क्वेश्चन है, आविन्यो क्या है और वह कहाँ अवस्थित है? तो इसका आंसर है आविन्यो एक ईसाई मठ है और यह दिल्ली फ्रांस में अवस्थित है। दूसरा क्वेश्चन है, हर वर्ष आविन्यो में कुछ में कब और कैसा समारोह हुआ करता है? इसका आंसर हुआ आविन्यो में हर वर्ष गर्मी के दिनों में फ्रांस और यूरोप का रंग समारोह हुआ करता है। अगला क्वेश्चन है, ला सतुज क्या है और कहाँ अवस्थित है? आजकल उसका क्या उपयोग होता है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये बार बार रिपीट होता है बोर्ड में। तो इसका आंसर हुआ काथुर्सियंस संप्रदाय का एक मठ है, ला सतुज इसी मठ का नाम है। यह आविन्यो में अवस्थित है। इन दिनों इसका उपयोग रंगमंच और लेखक से जुड़ा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, लेखक आविन्यो आविन्यो क्या साथ लेकर गए थे और वहाँ कितने दिनों तक रहे? इसका आंसर हुआ लेखक आविन्यो में अपने साथ Hindi का टाइपराइटर, तीन चार पुस्तकें तथा संगीत के कुछ टेप लेकर गए थे। वे वहाँ कुल 19 दिन तक रहे। अगला क्वेश्चन है, नदी तट पर बैठे हुए लेखक को क्या अनुभव होता है? इसका आंसर हुआ नदी तट पर बैठे हुए लेखक को अनुभव होता है कि नदी के तट पर बैठना एक तरह से नदी के साथ बहने जैसा है। कभी-कभी तो ऐसा प्रतीत होता है कि नदी का जल स्थिर है और तट ही बह रहा है। दरअसल नदी के पास होना, नदी के पास होना नदी होने जैसा ही है। अगला क्वेश्चन है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेखक अविन्यो किस सिलसिले में गए थे, वहाँ उन्होंने क्या देखा और सुना? इसका आंसर हुआ आविन्यो में पीटर बुक के विवादास्पद महाभारत की प्रस्तुति होने वाली थी। पीटर बुक ने इस अवसर पर लेखक को आमंत्रित किया था, इसलिए वे वहां गए थे। अगला है, वहां जाकर उन्होंने देखा कि वहां एक भव्य प्रस्तुति आयोजित होने वाला है। वहां के अनेक चर्च रंग स्थल में बदल चुके हैं। इस अवसर पर संगीत गायक कुमार गोवर्धन के गायन को सुनकर रोमांचित हो रहे हैं।
अगला है, बहुत अच्छा भी क्वेश्चन है, ला सतुज का अंतरंग विवरण अपने शब्दों में प्रस्तुत करें। तो ला सतुज आविन्यो में एक स्वतंत्र ईसाई मठ है। यह दो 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 कमरों के चेम्बर से सुसज्जित है तथा इसमें सजाए गए फर्नीचर चौदहवीं सदी के फर्नीचर के समान है। इसका रसोई घर और नहान घर बिल्कुल अत्याधुनिक है। इसमें एक अत्याधुनिक संगीत संगीत कक्ष भी है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य जीवन से पत्थर की क्या समानता और विषमता है? इसका आंसर है, मानव जीवन और पत्थर की समानता यह है कि दोनों प्रतीक्षारत हैं, दोनों के दोनों सुख दुख का अनुभव करते हैं, दोनों ही विषम परिस्थितियों और गहन अंधकार से घिरते हैं, दोनों गीत गाते हैं, कविता रचते हैं और प्रार्थना करते हैं, किंतु दोनों में कुछ विषमता है। मनुष्य माथा झुकाकर प्रार्थना करता है, पसीजता हुआ कामना करता है। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और बेल घंटी को ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।